Hey what's up guys, Anuj here and welcome to the DSA one course. और आज हम बात करने वाले हैं mathematics के बारे में। आज हम mathematics के कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स देख रहे होंगे और बेसिकली ये तीन क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे, जिसमें से ये वाला क्वेश्चन जो फर्स्ट क्वेश्चन है, इसको तो मैं क्वेश्चन भी नहीं मान रहा, बहुत ईजी क्वेश्चन है, factorial of a number. Then जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो होंगे आपके trailing zeros in factorial, then palindrome numbers. और इसके अलावा कुछ और टॉपिक्स भी रहने वाले हैं, एक्चुअली छह टॉपिक्स और आएंगे इसके बाद, वो टॉपिक्स की बात करेंगे जब ये वाले खत्म हो जाएंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं Factorial ऑफ अ Number. तो Factorial आपको पता होगा, आपने सीख रखा होगा ऑलरेडी mathematics के अंदर Factorial कैसे निकालते हैं। बेसिकली किसी भी नंबर का Factorial जो होता है एन Factorial, वो होता है n multiply by n minus one factorial, ठीक है। और हमें यह पता रहना चाहिए हमेशा कि zero factorial जो होता है वो वन होता है और वन Factorial भी वन होता है, ठीक है। तो n factorial is equals to n multiply by n minus one factorial. इस तरीके से आप किसी भी नंबर का Factorial निकाल सकते हो। सपोज करो आपको निकालना है फाइव Factorial, तो फाइव होगा आपका फाइव, ठीक है। तो इस तरीके से किसी भी नंबर का Factorial निकल सकता है और कोड करना इसको बहुत ही आसान रहने वाला है। आपको बेसिकली एक फॉर लूप चलाना है वन से लेकर एन तक का और रिजल्ट के अंदर मल्टीप्लाई करते रहना, ठीक है। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, इसको आप इजीली कर सकते हो। आगे मूव करते हैं trailing zeros in factorial. ये क्वेश्चन अच्छा है। आपको बेसिकली Factorial दे रखा होगा, उसके अंदर आपको बताना है कि पीछे ट्रेलिंग मतलब एंड में इसके कितने जीरोस आ रहे हैं। जैसे कि फाइव Factorial के एंड में एक जीरो आ रहा है, राइट। तो इस क्वेश्चन को समझते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है ट्वेल्व Factorial, और ट्वेल्व Factorial आपका बेसिकली निकल के आता है इतना बड़ा नंबर, और ये नंबर ऑलरेडी नाइन डिजिट्स का है और इंटीजर की लिमिट को ओवरफ्लो कर चुका है ये, ठीक है। तो अगर आपको बोल दिया कि एक बड़े से नंबर का Factorial जब आप करोगे तो उसके एंड में कितने जीरोस आ रहे हैं, तो उसको कैलकुलेट करने के लिए आप बैठ के यहाँ पर मल्टीप्लाई करने नहीं लगोगे, क्योंकि अभी ये ट्वेल्व Factorial मैंने बोला, ट्वेल्व Factorial आपका इंटीजर ओवरफ्लो कर चुका है। Then आप बोलोगे ठीक है लॉन्ग में डाल देंगे, तो लॉन्ग के अंदर आते हैं आपकी एटीन डिजिट्स तक, ठीक है। और ट्वेंटी Factorial आपका नाइनटीन डिजिट्स का होता है, तो ट्वेंटी Factorial से ज़्यादा बड़ा नंबर आ गया। मतलब अगर मैंने बोल दिया कि बताओ टू हंड्रेड फोर्टी थ्री Factorial जब आप लिखोगे तो इसके एंड में कितने जीरोस आ रहे होंगे, तो वो सॉल्व करने के लिए आप इंट और लॉन्ग के अंदर नहीं कर पाओगे इसे, ठीक है। तो हमें यहाँ पे एक लॉजिक सोचना पड़ेगा, यहाँ पर एक बढ़िया सा लॉजिक सोचना पड़ेगा, इसीलिए इसको mathematics की कैटेगरी में डाला गया है। और अब हमें सोचना है कि किस तरीके से हम यहाँ पर बता सकते हैं बिना इंटीजर ओवरफ्लो किए, बिना पूरा का पूरा मल्टीप्लाई किए, then find करें कि कितने जीरोस हैं। बिना मल्टीप्लाई किए हमें फाइंड करना है कि कहाँ trailing zeros कितने हैं, ठीक है। आप सोचते हैं, थोड़ा सा टाइम लो, यहाँ पर वीडियो पॉज करो और सोचने का ट्राई करो किस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। एक चीज़ तो क्लियर है, हमें बैठ के सारे सारे नंबर मल्टीप्लाई नहीं करने हैं। हमें करना क्या है बेसिकली, आपको पता होगा ट्रेलिंग जीरो कब आता है, ये जीरो यहाँ पे कब आया, जब आपने मल्टीप्लाई किया हुआ किसी टू और फाइव को, क्योंकि जब आप टू और फाइव को मल्टीप्लाई करते हो तो आपको मिलता है टेन, और वही टू और फाइव के जो मल्टीपल्स हैं वही यहाँ पर रिस्पॉन्सिबल है एंड में trailing zeros के, ठीक है। आ, तो यहाँ पर आप अगर देखोगे टू एक ये रहा, एक फाइव ये रहा, ठीक है। तो ये इन दोनों का कॉम्बिनेशन ये वाला जीरो लेके आ रहा है। Then uh, कोई सा भी टू उठा लो, जैसे सिक्स के अंदर भी एक टू होगा, राइट, सिक्स भी तो बना होगा टू और थ्री से, तो सिक्स को मैं टू और थ्री लिख सकता हूँ, तो ये वाला टू। Then इस टेन के अंदर भी एक फाइव है, राइट, टेन बना है आपका टू और फाइव से, तो ये वाला फाइव और ये वाला टू या फिर ये वाला टू और ये वाला फाइव कह सकते हो आप, ये भी रिस्पॉन्सिबल है दूसरे वाले जीरो के लिए, ठीक है। और उसके अलावा कोई और फाइव नहीं है, इसीलिए यहाँ पर सिर्फ दो ही जीरोस हैं। इसका मतलब आपको बेसिकली टू और फाइव के पेयर्स फाइंड करने हैं, कितने टू और फाइव के पेयर्स बनेंगे इस पूरे के पूरे के मल्टीपल्स के अंदर, और उतने ही आपके trailing zeros होंगे, ठीक है। एक और कमाल की प्रॉपर्टी है कि जितने भी आपके टूज होंगे ना वो हमेशा ज़्यादा ही होंगे नंबर ऑफ फाइव से। टू आपका यहाँ भी है, टू आपका दो बार यहाँ भी है, टू आपका एक बार यहाँ भी है, टू आपका तीन बार यहाँ पर है, एक बार यहाँ पर है और यहाँ पर भी है, ठीक है। इसका मतलब टूज काफी बार है, आपको बस फाइंड करना है कि फाइव कितनी बार मिलने वाला है मेरे को। तो फाइव आपको एक यहाँ मिला, देन फाइव आपको एक यहाँ मिलेगा, तो ये तो ट्वेल्व Factorial, इसलिए आपको फाइव यहाँ मिला, यहाँ मिला। इसी तरीके से सोचो किस तरीके से एक पैटर्न बन रहा है यहाँ पे, ठीक है, एक पैटर्न बन रहा है यहाँ पे, सोचो फाइव कितनी बार मिल सकता है, ठीक है। तो आप लोगों ने सोच भी लिया होगा कि पांच जो है यहाँ पे पांच पांच छोड़ के आ रहा है, ठीक है। एक बार यहाँ पे आया, देन एक बार यहाँ पे आया, फाइव टेन, देन फिफ्टीन पे आएगा, देन ट्वेंटी पे आएगा, ट्वेंटी फाइव पे आएगा, इस तरीके से फाइव स्किप स्किप लेके आ रहा है। इसका मतलब अगर आपको एक जनरल फॉर्मूला बनाना है तो आप बोल सकते हो कि जैसे आपको यहाँ पर ट्वेल्व दे रखा है तो ट्वेल्व डिवाइड बाय फाइव करोगे आप और, और उसकी जो फ्लोर वैल्यू होगी वो उठा लोगे अगर आप, तो जैसे ट्वेल्व डिवाइड बाय फाइव करेंगे तो यहाँ पे आपका आता है कुछ भी टू पॉइंट समथिंग समथिंग आएगा, तो आपने बोल दिया कि टू इसके अंदर टू टाइम इसके अंदर फाइव आ रहा है, राइट। एक बार यहाँ पे आया, एक बार यहाँ पे आया। ऐसे अगर फिफ्टीन होगा तो फिफ्टीन डिवाइड बाय फाइव करोगे तो थ्री टाइम्स फाइव आ रहा है वहाँ पे, ट्वेंटी डिवाइड फाइव करोगे तो आपका वहाँ पे फोर टाइम्स फाइव आ रहा है। तो आप बोल दोगे भैया आप क्वेश्चन में अगर हमें एन दे रखा होगा तो एन डिवाइड बाय फाइव आंसर होगा, एन डिवाइड बाय फाइव आंसर नहीं होगा। थोड़ा सा सोचो और कौन सा केस बच रहा है, सोचो कि थर्टी Factorial में कितनी बार पांच आ रहा है, क्या छह बार पांच आ रहा है सिर्फ, ये सोचो। तो अगर आपने थर्टी Factorial सोचा होगा तो थर्टी Factorial के अंदर छह बार पांच नहीं आ रहा, एक्चुअली सात बार पांच आ रहा है। आपके ट्वेंटी फाइव के अंदर दो बार पांच है, राइट। आपका जो थर्टी Factorial है वो कुछ इस तरीके से बना है, पहले एक मल्टीप्लाई बाय दो ऐसे करते करते पाँच आया, देन करते करते दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, देन तीस। यहां पर आप देखोगे तो एक दो तीन चार पांच है, छह बार पांच है, और ये पच्चीस जो है ये आपका फाइव मल्टीप्लाई बाय फाइव से बना है, राइट। तो यहां पर दो बार पांच है। तो अब ये कैसे कैलकुलेट करोगे आप कि यहां पर दो बार पांच है, तो अब आपका फॉर्मूला यहां पर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, मतलब फॉर्मूला सिर्फ यही नहीं रहेगा, ठीक है। एन डिवाइड बाय फाइव से काम नहीं चलने वाला, आपको थोड़ा सा एक और भी इसके अंदर काम करना पड़ेगा। और वो ये दिख रहा है आपको कि एन डिवाइड फाइव कर लो एक तो, प्लस कर दो एक एन डिवाइड बाय ट्वेंटी फाइव, ठीक है, अगर एन आपका पच्चीस से बड़ा है तो एन डिवाइड ट्वेंटी फाइव करो। अच्छा तो बोलोगे अब आपको यहाँ पे एक जनरल पैटर्न दिखने लग गया होगा, plus n divide by one twenty five अगर एन आपका एक सौ पच्चीस से बड़ा है तो, then plus n divide by छः सौ पच्चीस अगर आपका एन जो है वो छः सौ पच्चीस से बड़ा है तो। तो ये करते चलोगे आप, ये आपका बेसिकली जनरल फॉर्मूला बन चुका है और ये आपको बता देगा कि कितने नंबर ऑफ trailing zeroes हैं, ठीक है। बेसिकली आपको ये कैलकुलेट करते रहना है और ये आपको बता देगा कि कितने नंबर ऑफ trailing zeroes हैं। अगर अभी भी समझ में नहीं आया तो टेंशन मत लेना, अभी मैं आपको पूरा समझाऊंगा, देन आपको उसका बाद मैं कोड करके भी बताने वाला हूँ किस तरीके से होगा ये। बेसिकली एक बार और बताता हूँ, इस वाली टर्म से क्या निकल के आ रहा है, इस वाली टर्म से निकल के आ रहा है कि फाइव के गैप पे कितने फाइव्स हैं, ठीक है, फाइव के गैप पे कितने फाइव्स हैं, तो पहला फाइव, दूसरा फाइव, तीसरा फाइव, चौथा फाइव, इस तरीके से। इस वाली टर्म से क्या निकल के आ रहा है, इस वाली टर्म से निकल के आ रहा है कि ट्वेंटी फाइव के गैप पे कितने फाइव्स हैं, तो ट्वेंटी फाइव के गैप पे ये वाला फाइव मिला, देन ट्वेंटी फाइव के गैप पे मतलब फिफ्टी पे दूसरा फाइव मिलेगा, सेवेंटी फाइव पे तीसरा फाइव मिलेगा, हंड्रेड पे चौथा फाइव मिलेगा, इस तरीके से। इस वाले टर्म से निकल के आ रहा है कि वन ट्वेंटी फाइव पे कितने फाइव्स हैं, वन ट्वेंटी फाइव छोड़ छोड़ के कितने फाइव्स मिल रहे हैं, एंड सो ऑन। इस तरीके से आप कैलकुलेट कर ले रहे हो और फाइनली आपने सारे के सारे ऐड कर दिए और वो आपका रिजल्ट बन जाएगा। Result would be number of trailing zeros, ठीक है, number of trailing zeros. Okay, तो इसका एक बार कोड देख लेते हैं, बहुत ही सिंपल कोड रहने वाला है, बहुत ही सिंपल फॉर लूप रहने वाला है, एक बार आप खुद ट्राई करो। ओके, तो बहुत ही सिंपल सा कोड है और देख रहे हो दो तीन लाइन के अंदर आपका कोड खत्म हो गया। बेसिकली आपको एन दे रखा है, ठीक है, आपको एन गिवन है और रिजल्ट आपने इनिशियलाइज किया जीरो से, आपने पहले फाइव से डिवाइड किया इसे, ठीक है, एन को फाइव से डिवाइड किया और फ्लोर वैल्यू मिलती है जब भी आप डिवाइड करते हो इंटीजर को, तो फ्लोर वैल्यू को आपने रिजल्ट में डाल दिया, रिजल्ट पहले जीरो था। उसके बाद आपने इस आई को इंक्रीमेंट किया, आई मल्टीप्लाई बाय फाइव, तो आई पहले फाइव था, अगली बार हो जाएगा आई ट्वेंटी फाइव, ठीक है, तो आपने ट्वेंटी फाइव से डिवाइड कर दिया इसको एन को और रिजल्ट में ऐड कर दिया। और ये कब तक करते रहना, जब तक करना जब तक कि आपका I N से छोटा है, ठीक है, छोटा है उसके बराबर है। जैसे आई आपका बड़ा हो जाता है तो आप लूप से बाहर निकल जाओगे और आप रिजल्ट को रिटर्न कर दोगे। तो काफ़ी सिंपल आपका एक कोड था और काफ़ी सिंपल ये लॉजिक था, बट सोचना था इसके अंदर थोड़ा सा। और एक बार आपने अगर थोड़ा सा खुद से बैठ के भी सोचा होगा तो बहुत जल्दी आप समझ भी गए होंगे कि किस तरीके से trailing zeroes आप निकाल सकते हो, ठीक है। तो ये था ये क्वेश्चन। अब आगे मूव करते हैं Palindrome Numbers के ऊपर, ये देखते हैं। तो Palindrome Numbers बेसिकली क्वेश्चन कुछ इस तरीके का है कि आपको एक नंबर दे रखा है और आपको बताना है कि क्या ये नंबर Palindrome Number है या कि नहीं है, ठीक है। Palindrome कौन से नंबर होता है, Palindrome बेसिकली होता है क्या, Palindrome बेसिकली वो स्ट्रिंग या वो नंबर होता है जिनको आप रिवर्स कर देते हो तो वो आपके ओरिजिनल नंबर के बराबर होते हैं। जैसे कि कोई भी अगर आपको स्ट्रिंग भी दे रखी है, सपोज करो स्ट्रिंग है आपकी लाइक ए बी ए, तो ए बी ए क्योंकि इसको आप रिवर्स करोगे, इसको आप रिवर्स करोगे तो ये बन जाता है A B A, right. A B A है, ऐसे भी ए बी ए है, तो इसीलिए ये एक Palindrome है। ऐसे ही काफ़ी सारे एग्जाम्पल होते हैं जैसे कि race car, right, race car को आप रिवर्स करोगे तो भी ये रेस कार है, तो ये एक Palindrome स्ट्रिंग है। तो इस तरीके से मल्टीपल Palindrome स्ट्रिंग्स होती हैं। इसी तरीके से क्वेश्चन ये है कि आपको एक Palindrome Number है कि नहीं है ये बताना है। मतलब आपको एक नंबर दे रखा होगा, सपोज करो नंबर है थ्री सिक्स थ्री, ठीक है, तो three sixty three is a Palindrome number, क्योंकि इसको आप रिवर्स करोगे तो भी ये थ्री सिक्सटी थ्री पर रहता है। ऐसे ही नंबर है सपोज करो आपका सेवन एट एट सेवन, तो ये भी एक Palindrome Number है। अगर नंबर है सपोज करो फोर, तो ये भी एक Palindrome Number है, क्योंकि इसको आप रिवर्स करोगे तब भी यही नंबर बनेगा, ठीक है। तो आपको एक नंबर दे रखा है और आपको बताना है कि वो नंबर Palindrome Number है कि नहीं है। तो कैसे करोगे, हमें आप नंबर दे रखा है और नंबर को हमें रिवर्स करके चेक करना है कि क्या रिवर्स नंबर और ओरिजिनल नंबर बराबर है या नहीं है।
अब हमारा क्वेश्चन ये बन जाता है कि किसी भी नंबर को आप रिवर्स कैसे करोगे, जरा सोचो कि नंबर को रिवर्स कैसे करते हैं। ओके, तो अगर सोच लिया तो काफ़ी बढ़िया, अगर नहीं सोच पाए टेंशन मत लो, मैं भी आपको बताता हूँ किस तरीके से नंबर रिवर्स करते हैं। सपोज करो नंबर कुछ भी है, नंबर है सपोज 125, ठीक है, इसको रिवर्स करेंगे तो हमें मिलेगा 521, राइट। नंबर को रिवर्स करेंगे तो मिलेगा 521। 125 से 521 किस तरीके से बना सकते हैं हम, जरा वो देखते हैं। तो बेसिकली ज़्यादा कुछ नहीं करना, बहुत ही सिंपल तरीके से ही होगा ये। तो आपको करना क्या है, आपको स्टार्ट करना है यहाँ से, ठीक है, यहाँ से, और हर इटरेशन में आपको लास्ट वाली डिजिट उठा, उठानी है, मतलब ये वाली डिजिट, देन ये वाली डिजिट, देन ये वाली digit, right to left iterate करना है और हर बार मल्टीप्लाई बाय टेन, देन नई डिजिट ऐड। अगर समझ में नहीं आया तो टेंशन मतलब अभी बताता हूँ कैसे। आपने ये वाली डिजिट उठाई, ये वाली डिजिट है आपकी फाइव, ठीक है, तो फर्स्ट इटरेशन में आपको फाइव मिल गया। सेकंड इटरेशन में आपको यहाँ पे आओगे, ठीक है, फाइव से आप आगे टू पे, और इस वाले को आपको ऐड करना है। कैसे ऐड करना है, तो पहले तो जो आपको ऑलरेडी मिला हुआ है उसके अंदर मल्टीप्लाई करो टेन का, ठीक है, तो टेन, देन ऐड कर दो ये वाला टू, तो यहाँ से आपको मिलेगा फाइव मल्टीप्लाई बाय टेन, ये फाइव है, ठीक है, <laughs> ये फाइव है, five multiply by ten fifty plus two is fifty two, तो आपको मिल गया यहाँ से फिफ्टी टू, ठीक है। तो फर्स्ट इटरेशन में आपको मिला फाइव, सेकंड इटरेशन में आपको मिला फिफ्टी टू। अब आप यहाँ पे आ चुके हो वन पे, और आपको क्या करना है, फिफ्टी टू में मल्टीप्लाई करना है टेन का, जैसे हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई किया था टेन का, तो fifty two multiply by ten, then add this new digit one, ये बन जाएगा आपका five hundred twenty plus one which is five hundred twenty one, ठीक है। इसी तरीके से कितना ही बड़ा नंबर होता, मतलब इसके आगे कितने भी और डिजिट्स लगी होती हैं, सपोज करो नाइन जीरो वन टू ऐसे कुछ भी लिखा होता, तो वो भी आप करते आते हैं। बेसिकली आपको इस 521 को 10 से मल्टीप्लाई करना है, देन ऐड करना है नाइन को, देन जो रिजल्ट आएगा उसको मल्टीप्लाई करना है टेन से, देन ऐड करना है जीरो को। इस तरीके से आप करते चलोगे और ये आपका रिवर्स नंबर बन चुका है, ठीक है। ये आपका रिवर्स नंबर था और यही हमें चाहिए था। अब बेसिकली आपको कुछ नहीं करना, आपको बस चेक करना है कि रिवर्स नंबर जो मिला है हमें वो हमारे ओरिजिनल नंबर के इक्वल है कि नहीं है। जैसे यहाँ पर ये दोनों इक्वल नहीं है, इसीलिए ये Palindrome नंबर नहीं है। एक और एग्जांपल लेते हैं। तो सपोज करो नंबर था आपका 404, ठीक है, तो आप यहाँ से स्टार्ट करोगे और 4 लिख दिया पहले इटरेशन में, पहले इटरेशन में आपको मिला 4, दूसरी इटरेशन में आप यहाँ पे आए जीरो पे और आपको करना क्या है, जो आपको पहले इटरेशन मिला था 4 उसको मल्टीप्लाई करना है 10 से, देन ऐड करना है इस वाली डिजिट को, ये वाली डिजिट है जीरो, ये आपको देगा forty plus zero which is forty. Third iteration में आप यहाँ पे आए इस वाले 4 पे और आपको इसको मल्टीप्लाई करना है 10 से, तो 40 मल्टीप्लाई बाय 10 ऐड कर देना ये वाली डिजिट को 4 को, ये हो जाएगा 404। तो क्योंकि रिवर्स करने पे आपको 404 मिल रहा है और ओरिजिनल नंबर आपका 404 था, इसका मतलब ये दोनों दोनों ये नंबर एक Palindrome नंबर है, ठीक है। तो दिख भी रहा है आपको 404 404। तो इस तरीके से हमें सॉल्व करना। अब जो क्वेश्चन बचता है वो ये कि आप फाइंड कैसे करोगे ये वाली डिजिट कौन सी है, ठीक है, ये वाली डिजिट आपको पता करने की ये वाली डिजिट कौन सी है, ये कैसे पता करोगे। तो अब हमें ये डिजिट पता करने के लिए बहुत ही सिंपल एक ट्रिक लगानी है और वो ट्रिक बहुत बार आप यूज़ करोगे, बहुत बार यूज़ करोगे आप, ठीक है। तो ये आप याद रखना हमेशा। आपको लास्ट डिजिट बतानी है तो लास्ट डिजिट आपको निकल के आएगी number modulo ten करके, ठीक है। नंबर का आप टेन से मॉड्यूलो लेते हो तो आपको लास्ट डिजिट मिलती है, ठीक है, बहुत ही सिंपल है। नंबर का आप टेन से मॉड्यूलो लेते हो तो आपको लास्ट डिजिट मिलेगी। 404 मॉड्यूलो टेन करोगे तो आपको मिलेगा फोर, ठीक है, ओके। तो आपको फोर मिल गया, कूल, आपको फोर मिल गया। अब आप बोलोगे भैया हमें ये वाली डिजिट चाहिए, ये वाली डिजिट कैसे मिलेगी? तो इसके लिए कुछ नहीं करना पड़ेगा यार, एन मॉड्यूलो टेन करने पे आपको ये डिजिट मिल गई। अब आपको क्या करना है, अगले स्टेप में एन को डिवाइड कर देना टेन से, ठीक है। एन डिवाइड बाय टेन करो तो एन डिवाइड बाय टेन करोगे तो ये फोर हंड्रेड फोर से बन जाएगा फोर्टी, ठीक है। Four hundred four divide by ten is forty. अब ये नंबर बन चुका है फोर्टी, अब ये नंबर बन चुका है फोर्टी। तो अब इसकी दोबारा से आपको ये वाली डिजिट फाइंड करनी है, लास्ट डिजिट। तो लास्ट डिजिट के लिए अगेन यही एन मॉड्यूलो टेन कर दो। एन मॉड्यूलो टेन करोगे तो फोर्टी मॉड्यूलो टेन आपका आएगा जीरो। अब आपको जीरो मिल गया, जीरो मिल गया तो आप बोलोगे भैया ये वाली डिजिट कैसे फाइंड करें आप, ये वाली। तो इसके लिए भी सेम चीज़, नंबर को डिवाइड करो टेन से, फोर्टी से फोर्टी को टेन से डिवाइड करोगे आपको मिलेगा फोर, फोर मिल गया, फोर को मॉड्यूलो लो टेन से, फोर मॉड्यूलो टेन इज फोर, तो आपको फोर भी मिल गया। और ऐसे ही करते रहना, अगली बार दोबारा से आप एन को टेन से डिवाइड करोगे तो फोर डिवाइड बाय टेन करोगे तो मिल जाएगा जीरो। और जैसे ही आपका नंबर हो जाता है जीरो, वैसे आप इस लूप से बाहर आ जाओगे, ठीक है। तो यही था इसके अंदर यार, ज़्यादा कुछ था नहीं। और इसका कोड भी आप बहुत ईजिली कर पाओगे। बेसिकली एक वाइल लूप चलाना है, जहाँ पर एन जब तक आपका जीरो ना हो जाए तब तक आपको वाइल लूप चलाना है। और हर बार करना क्या है, लास्ट डिजिट फाइंड करने के लिए एन मॉड्यूलो टेन करना है और फिर उस नंबर को डिवाइड बाय टेन कर देना है, ठीक है। तो इस तरीके से वो वाइल लूप चलाना है, आप इजीली इसका कोड कर पाओगे। अगर आप कोड नहीं कर पाओगे तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से भी रेफर कर सकते हो। और ये दो क्वेश्चन हो गए हमारे। अब इसके बाद हमारे कुछ और भी कंसेप्ट रहते हैं जो इसके ऊपर mathematics के कुछ और भी कंसेप्ट हैं, वो हम जरा देख लेते हैं। और उनके ऊपर ऑलरेडी वैसे वीडियो में बना चुका हूं, तो जरा वो कंसेप्ट एक बार जल्दी से देख लेते हैं, ठीक है। ओके, तो ये रहे वो सारे सारे टॉपिक्स आपके prime numbers, sieve of Eratosthenes, Euclid GCD, modular arithmetic, fast power और compute a raise power b modulo ten power nine plus seven, ठीक है। ये काफी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हैं और इन सब के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बन चुकी है, ठीक है। तो प्लेलिस्ट के अंदर ऑलरेडी वीडियो मैं डाल चुका हूँ। हमारी जो अभी DSA-1 की ये प्लेलिस्ट चल रही है, कोर्स चल रहा है, उसके अंदर ये वाली वीडियोस मैं ऑलरेडी डाल चुका हूँ और इन सब के ऊपर बढ़िया तरीके से करा रखा है, देन कोड भी क्या हुआ इनका, ठीक है। तो आप जाके देख सकते हो वीडियोस, वो बेसिकली ये रही वो वीडियोस मैंने प्लेलिस्ट में डाल दी हैं, देख रहे हो। तो ये रही number six, this is mathematics part two. हमारी ये वाली जो अभी करंट वीडियो चल रही है, this this will be mathematics part one. Then हमारी mathematics पार्ट थ्री के अंदर ये तीन टॉपिक्स हैं, mathematics पार्ट टू के अंदर ये तीन टॉपिक्स हैं, ठीक है। तो ये रही हमारी वो वीडियोस और इसके अंदर एक्चुअली मैंने आपको ये सारे कंसेप्ट सिखा रखे हैं, देन आपको मैंने कोड करके भी बता रखा है कि कैसे कोड होता है, तो आप वो कोड भी रेफरेंस ले सकते हो, ठीक है। तो ये सारे सारे वो टॉपिक्स हो गए, ये सब आपको यहाँ से करना है। ओके, तो ये वाली वीडियो, देन ये दोनों वीडियोस देखने के बाद आपको क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करने हैं और क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के लिए बेस्ट जगह जो होगी इसके लिए वो होगी हमारी mathematics का जो ब्लॉक है इन इंटरव्यू बिट, ठीक है। इंटरव्यू बिट के ऊपर जाना है आपको और इसके अंदर काफी सारी बकेट्स दे रखे हैं, एड हॉक, Base conversion, digit, then number theory. तो इसके अंदर काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस दे रखे हैं आपको mathematics के, आपको जितने हो सके उतने क्वेश्चन ट्राई करने हैं इसके अंदर, ठीक है। काफ़ी सारे अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं और काफ़ी नई नई चीज़ें आप उनसे सीखोगे, तो वो क्वेश्चंस आपको सारे सारे ट्राई करने हैं और बहुत ही अच्छी प्रैक्टिस आपकी हो जाएगी, ठीक है। तो इसी के साथ यार ये वाली वीडियो खत्म करते हैं। आई होप आप लोगों को mathematics में मजा आया हो और काफ़ी सारी नई नई चीज़ें सीखे हो। इसके बाद ये दोनों वीडियो जाके जरूर देख लेना और मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो के अंदर, ठीक है। इस वीडियो कर देना लाइक, चैनल कर देना सब्सक्राइब, और मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।